प्राचीन मिस्री सभ्यता के साथ मजबूर जुडवा एक संबंध है उनकी धार्मिक और सांस्कृतिक धाराओं के साथ बिल्ली की एक विशेश भूमी का बिल्ली जिसे मिस्री लोग मानते थे देवी न केवल एक पालतू जानवर थी बलकि उनके सामर्थ्य और शक्तिशाली स्वरूप की प्रतिनिधी भी थी इस प्राचीन मिस्र कथा का अन्वेशन हमें उस समय के समाज, धार्मिक विश्वास और कला के प्रती उनकी प्रेम के बारे में बताता है मिस्र के प्राचीन समय में बिल्ली को संद्रहलेयों के अलावा मंदिरों में भी पूजा जाता था वे देवी बस्तेट के रूप में प्रस्तुत की गई जिने सम्मानित किया गया था और जिनके लिए पुराने मिस्रियन अनेक रितिरिवाज की शद्धा करते थे बिल्ली को स्त्री संतान, फैलाव और आकस्मिक मृत्यू से बचाने की शक्ती के रूप में प्रस्तुत किया गया था. मिस्र की पुरानी कथाओं में बिल्ली को मां बस्तेट के रूप में पूजा जाता था, उन्हें अधिकतर जानवरों की सर्वशक्तिमान देवी माना जाता था, जो अपने शिशों की रक्षा करती थी, उनके चरणों में स्थित दो बिल्लिया संतान की प्रतीक थी, जो सैंकड़ों लोगों की शद्धा का केंद्र बनी रही थी. बिल्ली देवी की प्राचीन मिस्री कथा हमें उनकी सम्रिद धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत के प्रती समझने का अवसर देती हैं, उनका चित्रण मिस्र के समय की सम्रिद और विविद संस्कृति के अनुभव को साजा करता है, जो आज भी हमारे लिए उत्साहित करता है और प्रेरित करता है। प्राचीन मिस्री कथा के माध्यम से हम उनके समाज के संदचना, धार्मिक विश्वास और रोजमर्रा की जीवनशैली को समझ सकते हैं। बिली देवी की पूजा में जानवरों के साथ मानवजीवन के तारताजा मुद्दों का भी उलेक होता है। मिस्री लोग उन्हें अपने जीवन के हर क्षेत्र में सहायक मानते थे। चाहे वा आर्थिक सम्रुद्धी, स्वास्थ्य या संतान संबंधी मुद्दे हो। इस प् आस्तव में हमारा संबंध प्राकृतिक विश्व से कितना गहरा है और हमें उसका सम्मान करना चाहिए। प्राचीन मिस्री समाज में बिली देवी की महत्वपूर्ण घूमी का थी, जो उन्हें शक्तिशाली, सशक्त और सुरक्षित महसूस कराती थी, उनकी पूजा समाज में समर्श्ता और सामाजिक न्याय को प्रोथसाहित करती थी. बिली देवी की पूजा एक स्थानिय समुदाय में समर्श्ता और साज्यदारी की भावना को बढ़ावा देती थी, लोग उन्हें अपने जीवन के हर शेत्र में महत्वपूर्ण मानते थे और उनके मंदिरों में उनकी पूजा करते थे बिल्ली देवी की कथाएं और उनके मंदिर सम्रिद्र धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत का प्रमुख हिस्सा थे उनके शद्धालों की संख्या उनके प्रती उनकी गहरी शद्धा को दर्शाती है बिल्ली देवी की पूजा से उनके शद्धालों आत्मसंयम, सामर्थ्य और संबल प्राप्त करते थे, उनके दर्शन से लोगों को आत्मस्मर्पन का भाव प्राप्त होता था। बिल्ली देवी की पूजा में जानवरों के साथ जुड़ी विशेश धार्मिकता थी, जो मिस्री समाज में एकता और सामाजिक न्याय को प्रमोट करती थी। सामाजिक संगठन को बढ़ावा देने का माध्यम माना गया था। उन्हें धर्म और समाज के सबसे महत्वपूर्ण स्तंब माना गया था। बिल्ली देवी की पूजा के माध्यम से मिस्री लोगों को प्राकृतिक विश्व से गहरा संबंध था। उन्हें यहां अपने प्राकृतिक संसाधनों की महत्वपूर्णता का अनुभव होता था। बिल्ली देवी के पूजा से मिस्री लोगों को ध्यान की महत्वपूर्णता का अनुभव होता था। उन्हें यहां अपने अंतरद्रिष्टी की विकास की महत्वपूर्णता का अनुभव होता था। बिल्ली देवी की पूजा से मिस्री समाज में अन्याय और अत्याचार के खिलाफ एक आदर्श समाज का निर्माण होता था। उन्हें समाज के सबसे अधिक वंचित और असाय लोगों की मदद करने का बोध होता था। बिल्ली देवी की पूजा से मिस्री समाज में समर्ष्ता और शांती की भावना का विकास होता था, लोगों के बीच एक साथ रहने की कला को सीखने का अवसर मिलता था बिल्ली देवी की पूजा से मिस्री समाज में ध्यान और मेधा की वृद्धी होती थी, उन्हें यहां अपने अद्वितियक शमताओं का विकास करने का अवसर मिलता था बिल्ली देवी की पूजा से मिस्री समाज में धर्म, संगीत, कला और साहित्य के प्रती रुची बढ़ती थी उन्हें यहां अपने समय के सर्वोत्तम कलाकारों के साथ जुढने का अवसर मिलता था बिल्ली देवी की पूजा से मिस्री समाज में स्वास्थ्य और अच्छे जीवन की प्रेर्णा मिलती थी, उन्हें यहां अपने शारिरिक और मानसिक स्वास्थ्य को सुधारने का अवसर मिलता था बिल्ली देवी की पूजा से मिस्री समाज में विज्ञान और प्रोध्योगी की के विकास को प्रोधसाहन मिलता था उन्हें यहां अपने तक्नीकी कौशल को बढ़ाने का अवसर मिलता था